गुरुवार प्रणाम, मैं संजय कुमार। थोड़ी सी तबीयत नासाज है, लेकिन फिर वादा था आपसे इसलिए आना पड़ा। आज हमारे पास तीन ही लोगों का डेटा है, चूँकि एक फ़ोन नहीं उठाया है और मुझे थोड़ा जल्दी करना था इसलिए आया हूँ। आज का जो इंटरव्यू है उसमें बड़ा रोचक रहा, क्योंकि हम लोगों को पहले से पता था कि इनका इंटरव्यू रोचक रहेगा। और इनका सब्जेक्ट जो है वो हिस्ट्री है और केमिस्ट्री मास्टर में। तो इनसे पूछा कि आप क्या पढ़ाते हैं, तो बोले मैं तो लेक्चरर हूँ केमिस्ट्री का। तो उसमें तो दो, दो पीरियड आप लेते होंगे और क्या करते हैं? बोले नहीं सर, प्रैक्टिकल भी होता है और मेरे यहाँ हिस्ट्री का पीजीटी नहीं है तो मैं हिस्ट्री भी पढ़ाता हूँ। तो बहुत अच्छी बात है। अब बताइए कि आप PRINCIPAL बन के क्या चेंज करेंगे अपने स्कूल में? सबसे पहले सबसे अब वही क्वेश्चन है। तो इन्होंने सेफ्टी बोला कि सबसे पहले सेफ्टी मेजर कंसर्न है, उसको मैं देखेंगे। उसके बाद प्राइमरी में क्या टीचिंग मेथड रखेंगे, फिर एलेवन ट्वेल्व में क्या रखेंगे, उस पर डिस्कशन चला। उसके बाद ये इनका पंद्रह मिनट इंटरव्यू चला, चूँकि ये बिजनेस ब्लास्टर टीम में है नई दिल्ली, तो बहुत कुछ ले गए थे, साबुन और जेल, तमाम चीज़ें। इस पे बहुत क्वेश्चन इनका रहा, रोबोटिक्स, सिलिका जेल, बायोटीन जो प्लास्टिक को छः महीने में ख़त्म करता है। और इन्होंने बताया कि कैसे आप किए, ये तो सब आप किए होंगे बच्चे नहीं तो नहीं नहीं, इसके लिए सीड बिजनेस फंड मिलता है, जैसा आप सब कुछ पता है। एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन इनसे पूछा और इन्होंने बड़ा टेक्निकली उसको जवाब दे दिया। पूछा कि दो रूल कोई बताइए, नियम जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके स्कूल के लिए। बस यहीं पे इन्होंने इंटरव्यू को बदल दिया। इन्होंने बोला राइट टू एजुकेशन और पास्को एक्ट। क्या कमाल का इन्होंने जवाब दिया। हालांकि इनसे तीन चार फाइनेंशियल रूल के भी बारे में पूछा, जो ये पहला केस है हमारी नज़रों में कि फाइनेंशियल रूल पे क्वेश्चन पूछना जो आपको तैयार कराए थे। तो पुराना वीडियो देख लीजिएगा और थोड़ा सा जानिएगा, उस पर ही आ गया। उसके बाद एनईपी पे आ गया। एनईपी कैसे आपको हिस्ट्री में मदद करेगा, फाउंडेशनल स्टेज पे कैसे मदद करेगा। तो कुल मिला के इनके इंटरव्यू का जब हम एक प्रोजेक्शन लेते हैं तो पॉलिसी इंटरव्यू का मेजर सेकंड पार्ट रहा। फर्स्ट इनका डीट्स जो इन्होंने कर्म किया था बिजनेस ब्लास्टर के रूप में, वो सारे कर्म इनसे पूछ लिए गए। PRINCIPAL वाला भी पूछ लिया गया कि क्या चेंज करके करेंगे, और सब्जेक्ट से शुरू हुआ। बहुत कूल एंड काम था बोर्ड, वही बोर्ड था 106 नंबर। तो सब मिला के इनका बहुत अच्छा रहा। दूसरे गुरु का है कि मैं बोलता हूँ कि डेली अखबार पढ़ के जाइए, क्योंकि इंटरव्यू के दिनों में अगर अखबार आपने नहीं पढ़ा तो कहीं के नहीं है। ये भी सोशल साइंस का teacher है, अर्थक्वेक के बारे में पूछ लिया, क्योंकि कल आज अखबार में अर्थक्वेक से बड़ा हुआ था सीरिया और टर्की का, तो पूरा अर्थक्वेक क्या है। कल अगर जिनका भी ज्योग्राफी का है, ज्योग्राफी वाले, तो प्लेट टेक्टोनिक्स को ज़रूर पढ़ के जाएंगे कि अर्थक्वेक का मेजर रीजन क्या है, किस प्लेट पे क्या प्रेशर पड़ रहा है और वो नाजुक क्यों है वो प्लेट। जैसे हमारे यहाँ अर्थक्वेक को जोन में, सिस्मिक जोन में बांटा गया है, उसी तरह से वो जो पार्ट है that is called geographically Asia Minor. Asia Minor का केवल और केवल मतलब टर्की ही होता है। तो क्या कारण है कि कैसे प्लेट का डेवलपमेंट होता है, क्योंकि प्लेट से ही यह संसार बना है, इसी से आपको पता है महासागर बना और इसी से धरती बनी। तो प्लेट टेक्टोनिक्स को ज्योग्राफी वाले ज़रूर ठीक से पढ़ के जाएंगे। इनसे एक शानदार क्वेश्चन पूछा कि एनईपी से सब्जेक्ट को कैसे कनेक्ट करेंगे, जवाब इन्होंने दिया। लेकिन इसका आगे आपसे पूछता है तो आपको ठोक के बोलना है कि सर अभी तो ये पॉलिसी मैटर आई है, जब तक करिकुलम और सिलेबस नहीं आता है तो हम कैसे, बहुत मुश्किल है अभी बताना, ये पूरा संभावनाओं का खेल हो जाएगा। It is a deep rooted policy matter. जब तक करिकुलम, बार बार समझाता हूँ कि पॉलिसी में आपको केवल इंफॉर्मेशन शेयर करना है, क्या क्या हुआ, क्या नया देख रहे हैं, क्या चैलेंजेस है, ये सब। लेकिन आप ये जवाब देने की कोशिश ना करें जो national curriculum framework for school education, मैं बता चुका हूं कि सिंगल आएगा, फाउंडेशन आएगा, तीनों का भी एक आएगा, तो कभी भी आ सकता है वो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क आएगा और तब हमको पता चलेगा कैसे सब्जेक्ट को। और चूंकि हाँ यहाँ ये कह सकते हैं कि अब हमको तो राइट है कि जो सो कॉल्ड जो आफ्टर सिलेबस जो चीज़ थी, जो आफ्टर करिकुलम था, वो मेन स्ट्रीम में आ गया है, वोकेशनल आ गया। अब ऐसे दो शब्द नहीं है कि पाठ्येतर और पाठ्यक्रम की चीज़ें, सिलेबस और आउट ऑफ द सिलेबस की चीज़ें नहीं है कि कुछ चीज़ों को एक्टिविटी बेस्ड नहीं है, वो सब चीज़ मेन स्ट्रीम में सिंगल अम्ब्रेला के अंदर आ गया। तो इसको ज़रा ठीक से इस पे जवाब दिया कीजिए।
उसके बाद स्कूल कॉम्प्लेक्स से क्या समझते हैं, आ गई न्यू एजुकेशन पॉलिसी। किसी से पीछे पूछा था कि इसका कॉन्सेप्ट कहाँ से आया था, तो एकदम कोठारी आयोग से था कॉम्प्लेक्स के बारे में। इन्होंने ये अच्छा बोला कि हमें तो कॉम्प्लेक्स का पूरा एक्सपीरियंस है, चूँकि हमारे यहाँ उसी सिस्टम चल रहा है, तो जहाँ स्कूल ऑफ एक्सेलेंस और चीज़ें हैं, तो कॉम्प्लेक्स न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ गई। उसके बाद इनसे बीएड वाला पूछा कि what do you mean by cognitive development and psychomotor, तो इन्होंने बताया कि वैसे भी आपको बता दूं कि कॉग्निटिव का हिंदी संज्ञात्मक होता है, उसका सीधा मतलब है कि किसी चीज़ को अधिगम यानी लर्निंग को, लर्निंग को एक प्रोसेस के अंदर कहीं जाके डिपॉजिट करता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट, कहीं संचित करता है। जैसे आप मेहनत करते हैं तो लर्निंग एक मेहनत है, और कुछ पैसा कमाते हैं तो बैंक में डालते हैं, या उस पैसे को आप अपने खर्च के लिए रखते हैं कहीं भी है, तो संचय है वो, तो डेट इज कॉग्निटिव। कभी घबराना नहीं है कि कॉग्निटिव प्रोसेस ही है कि हमारे दिमाग के न्यूरॉन्स में मेमोरी में चीज़ें चली जाती हैं विथ अंडरस्टैंडिंग, और जब मुझे ज़रूरत होती है ब्रेन मुझे दे देता है। साइकोमोटर समझ रहे हैं कि साइकोमोटर अर्ली चाइल्डहुड की चीज़ है, थ्री इयर्स की से नीचे जब जन्म से साइकोमोटर की शुरुआत होती है, पहले उसमें माइक्रो लेवल पे काम होता है, छोटी-छोटी अंगुलियां घूमने लगती हैं, फिर माइक्रो लेवल पे चलता है। तो थोड़ा सा सब्जेक्ट से भी जुड़े रहे। उसके बाद जो मेन बात मैं बताना चाहूँगा, इससे इनसे फिर, अ, न्यू एजुकेशन पॉलिसी पे पूछा, मतलब ऐसे कोई प्रश्न नहीं थे जो पीछे नहीं पूछे गए, इसलिए मैं डिटेल बात करने के आज मूड में नहीं हूँ। हाँ, ये ज़रूर मैं आपको बताऊंगा कि दो बात आप नोट कर लें कि आउट ऑफ सिलेबस जो आप डिटेल एप्लीकेशन में फॉर्म में भरे थे, कब, जब UPSC में फॉर्म भरे थे दो हज़ार इक्कीस में, उससे बाहर कुछ नहीं पूछ रहा है। जैसे अभी फॉर्म में आप उन अचीवमेंट को भी भर रहे हैं जो अचीवमेंट आपने इक्कीस के बाद पाया है। जैसे कल एक गुरु बोली कि पीएचडी, तो उनको क्लियर कह दिया कि पीएचडी चूंकि डीएफए में नहीं है इसलिए मैं नहीं पूछूंगा। तो UPSC इस मामले में बहुत स्ट्रिक्ट ऑर्गेनाइजेशन है, ये नहीं है कि कहीं से कुछ पूछने का, इसलिए उसके लिए चिंता ना करेंगे और कि हमने ये डिग्री पाई है या हम इस विषय के पीजीटी हो गए तो हमसे इससे नहीं, जो इक्कीस तक फॉर्म भरने के दिन तक आपने किया है उसी की तैयारी अच्छी तरह करें। एक क्वेश्चन पीछे ये पूछा गया था कि इतिहास का कौन काल अच्छा है, तब तक क्वेश्चन इनका बदल गया और बदल गया ये बच गए। अगर नहीं बदलता तो थोड़ा ये कहने जा रहे थे मध्यकाल, तो उतना मज़ा नहीं आता, ये फंसते थोड़ा, लेकिन तब तक कोई दूसरे क्वेश्चन से ओवरलैप हो गया, आपस में सब बात करने लगे, चेयरमैन और एक्सपर्ट सारे लेक्चर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लेवल के आदमी हैं।
चेयरमैन छोड़कर। तो मैं आपको इससे मुझे एक बहुत बड़ा हिंट मिल गया कि किसी हिस्ट्री वाले से अगर पूछा जाता है कि which which of one period one time of Indian history you like और you give a most और you make a most important topic, आप सबसे ज़्यादा जिसको पसंद करते हैं, you like some most important, किसको आप सबसे अच्छा समझते हैं being a teacher of history, और क्यों ये अच्छा है। तो किसी को इसमें आप कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठोक के बोलना है कि I like post modern era. What is post modern? तो 1947 से लेकर आज तक का इतिहास, लगभग अप्रोक्सीमेटली 75 इयर्स का इतिहास मुझे सबसे अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है? कोई पूछ सकता है कि ये तो आपके कोर्स में नहीं है, बोलिएगा नहीं कोर्स में भी है, और ये मेरा पर्सनल लाइक है ना, कोर्स में भी है, कोर्स में भी लगभग आ ही चुका है, लेकिन क्यों पर्सनल लाइक है? तो दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज़, चूँकि हिंदुस्तान के लैंड में रहते हैं तो हिंदुस्तान की चीज़ ही मुझे सबसे खूबसूरत लगेगी, उसी का इतिहास, उसी का कानून, हमें क्या मतलब है अमेरिका के कानून से और इतिहास से। तो पोस्ट मॉडर्न काल जो है, उत्तर आधुनिक काल, उसकी सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन है कि वो काल किससे चलता है? एक, एक डेमोक्रेटिक कंस्टिट्यूशन से चलता है, रूल ऑफ लॉ से चलता है, ऊंच नीच, जात पात, भेद भाव नहीं है, तमाम अधिकार से इंपावर्ड है human society. We all are empowered with the so many rules and regulation. तो कोई एनार्की नहीं है। तो that is a beautiful system कि जहां इक्वालिटी है, इंडिपेंडेंस है, फ्रीडम है, लिबर्टी है, all things are there. So that's why the reason कि हमें ये काल अच्छा लगता है, क्योंकि ये काल किसी भी <coughs> डिसिमिलरिटीज से बाहर है, किसी भी सोशल बुराइयों से बाहर है। अब ठीक है, अब इसमें एक सवाल उठता है कि ऐसा नहीं लगता कि बहुत भ्रष्टाचार हो रहा है, ये हो रहा है, तो ठीक है, ये मैटर इन टोटल एक इंटीग्रेटेड मैटर है, इससे किसी teacher को लेना देना नहीं है। आपको कहना है कि है, लेकिन कोई भी सोसाइटी आइडियल नहीं हो सकती है। आइडियल कुछ भी हो सकता है तो केवल नेचर हो सकता है। मनुष्य ने आज तक कोई ऐसा काम नहीं किया जो जिसमें रिफॉर्म की ज़रूरत नहीं है, जिसमें सुधार नहीं हो सकता, जिसको मनुष्य खुद कंट्रोल नहीं कर सकता। ये केवल परफेक्शन केवल एक आदमी के पास है, वो कलाकार नेचर है। नेचर में परफेक्शन है, मनुष्य में परफेक्शन नहीं हो सकता है। मनुष्य के हर काम में रिवीजन की ज़रूरत है, चेंज की ज़रूरत है, कंट्रोल की ज़रूरत है। सब चीज़ बनाता है, खुद कंट्रोल भी रखता है। तो इसलिए ये काल मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत अच्छे से इसका जवाब आप दीजिएगा। और ठीक चल रहा है इंटरव्यू, मैं बहुत खुश हूँ, मेरे गुरु बहुत खुश हैं।
और बहुत भावुक और बड़ा आ, मतलब रोमांटिक होकर अपील करते हैं, मुझे अच्छा लगता है। मैं भी इस मिशन में चाहता हूं कि आप लोगों के द्वारा सौ में सौ अंक प्राप्त करूं। आफ्टर ऑल आप सभी teacher हैं, तो आपके ब्लेस के बिना मेरा कोई मतलब नहीं है। अभी तक मैं जहां भी हूं वहां आप ही सबके ब्लेस से हूं। वाइस प्रिंसिपल के लिए एडमिशन कराइए, लोगों को बताइए, और जिन किसी को भी वाइस प्रिंसिपल में दिक्कत है तो ऑफिस से बात कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब कुछ कीजिए। मेरे लिए भी, मेरे हिस्से का भी सुख मुझे दीजिए। जय हिंद।